हलो फ्रेंड्स आप सभी का दी शहनवाज यूटूब चैनल पर स्वागत है दोस्तो इस वक्त हम मौझूद हैं सिधोली रेलवे इस रेस्टन पर तो आप सभी के लिए सिधोली से कोज रेशन्ट की अपडेट लेकर आए हैं तो जैसा कि आप लोग जानते हैं पुरुत्तर रेलवे के लखनो मंदल के अंतरगत गोंती नगर गोरकपूर और दोली रेलवे से रेंपर कोज रेशन्ट का काम किया रहा है फिलाल गोंती नगर में जो पुझ रेचन्ट है उसके सुक्रवार को हो चुकी है और आज की अपडेट हम सिधोली से लेकर आएं को रोशन की त शुरू से लेकर आखरी तक वीडियो को देखेगा आप सभी को फूल अब्डेट देने वाले हैं आज की इस वीडियो में सिधावली से जो काम चल लाए कोज रेशन का तो दोस्तो हम पहुँच रहें सिधावली रेलवे इस एसन पर और आप सभी को ट्रेन से छोटा सभी कोज रेशन का दिखा रहें सामने आप सभी को सिधावली के इस एसन के बाहर दो आईसे के कोज दिखाई दे रहोंगे और अब हम आ चुके हैं बाहर तो आपको बाहर से विव दिखाएंगे कोच रिश्टन का तो काफी तेजी के साथ यहां पर काम चला है कोच रिश्टन को बनाने के लिए तिलाल आप सभी को जो दो कोच नजर आ रहे हैं इन कोचों के उपर कुछ जगाओं पर पेंड़ भी कर लिया गया है और यहां पर कोच के अंदर जाने के लिए चार जीने बना गये हैं तो एक एक कोच में दो तरफ दरवाजे बने हुए हैं तो टोटल चार गेट अंदर जाने के लिए बना लिए गये हैं और यहां पर आप सभी को लोहे के जीने नजर आ रहे होगे साथ में कोच के बाहर यानि कि जहां तक कोच बना हुआ है वहां तक बाउंडरी भी उठा ली गये है छोटी सी आप सभी को नजर आ रहे होगी तो काफी तेजी के साथ काम चलना है सिदोली रेलवे इस्टेशन पर कोच रेस्टेट का और ये काम लगबग दो से तीन महीने में पुरा हो जाएगा तो काफी ज़्यादा आप सभी को यहां पर इस पेस भी नजर आ रहा होगा तो बाहर पार्क के जैसा आप सभी को लुक नजर आएगा जैसा कि प्रिंट मीडिया में खबर निकल कर आई थी कि कोच रेस्टेट के बाहर पार्क जैसा नजरा देखने को मिलेगा फिलाल ये तो जब यहां पर बन कर तयार हो तभी बता चलेगा कि बाहर का कैसा क्या सेन होने वाला है तो आप सभी को इसी कोच के अंदर काफी बढ़िया खाने की चीज़ें मिलेंगी और ये कोच पूरी तरीके से वातन कूलित होगा तो आप लोग आसानी के साथ यहां पर कोच रेस्टेट में आनन्द ले सकेंगे और इसी के पास से जो हमारा हाईवे है लखनो दिल्ली का वो गुजरा हुआ है तो दोनों ही तरफ से लोग को फाइदा मिलेगा जो लोग ट्रेन से सफर करेंगे उन सभी को कोच रेस्टेट का आनन्द मिलेगा साथ में जो लोग इस हाईवे से गुजरेंगे और से जो लोग बासी में आप सभी को कोच रेस्टेट मिल जाएगा तो काफी बढ़िया इंत्याम रेलवे के तरफ से किया जा रहा है फिलाल आप सभी को बता दें पूर उत्तर रेलवे के लखनो मंडल के अंतरगत तीन रेलवे शहसनों पर कोच रेस्टेट का काम होना था जिसमें गोरगपूर, गोमती नगर और सिधोली रेलवे शहसन सामिल है तो आप सभी को बता दें गोमती नगर शहसन पर कोच रेस्टेट के सुरुबात कर दी गए है और आप सिधोली और गोरगपुर में ये काम काफितेजी के साथ चल ला आ है तो फिलार हम आज चुके हैं प्रेफॉन नमबर एक पर और यहां पर आप सभी को काफिता रो मटेरियल दिखाई दे रहा होगा जो कि ये सारा समान कोश के अंदर से बाहर निकाला गया है तो आप सभी के लिए छोटी सी अपडेट सिधोली से लेकर आये से कोच रेशन की और जब इसकी सुरुवात करी जाएगी तो उसकी भी अपडेट आप सभी को जुरूर देंगे अपने चैनल के माद्यम से तो आप सभी को छोटी सी अपडेट कैसी लिगे सी दोली से कोच रेशन की आप लोग कमेंट बॉक्स में जुरूर बताईएगा दोस्तो आज की वीडियो में हमने आप सभी को दोली में जो कोच रेशन बन आए उसकी अपडेट दी अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा लोगों में शेयर कीजिएगा पहली बार हमाँ चैनल पर आ रहे हैं तो हमाँ चैनल को सब्सक्राइब के लिएगा मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जाए हिन जाए भारत